इस मीटर को तो आप लोगों ने अच्छी तरीके से देखा होगा और आप लोगों के पास हो सकता है पल्सर ब्रांड की गाड़ी भी होगी, तो उसी मीटर को आज हम रिपेयर करने वाले हैं। बिल्कुल ही डेड कंडीशन में है, तो उसको रिपेयर करने का जो तरीका रहेगा बहुत ही आपको अच्छी तरीके से बताऊंगा और पूरी वायरिंग भी समझाऊंगा ताकि आप लोगों को कोई भी डाउट ना रहे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोगों के लिए हमेशा डिफरेंट से डिफरेंट टॉपिक में मैं वीडियो लेके आता रहता हूँ ताकि आप लोग अच्छी तरीके से सीख सकें। और मेरे समझाने का तरीका आप लोगों को पता है काफ़ी डिफरेंट है। बस आप लोगों से और कुछ नहीं, बस एक छोटे से लाइक की उम्मीद रखता हूँ। अपना एक सेकंड वेस्ट करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ कि इसमें ख़राबी क्या है। ये बिल्कुल ही डेड कंडीशन में है। इससे पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि बाइक की सारी वायरिंग चेक कर लीजिए कि मीटर को प्रॉपर बारह वोल्ट मिल रहा है कि नहीं। ये सब आपने अच्छी तरीके से चेक करना है। और बाइक के गद्दी के जस्ट नीचे एक फ्यूज रहता है, उसे भी आपने चेक कर लेना है। वो सब चेक कर लिया, उसके बाद आप सेटिस्फाई हो गए भाई डिस्प्ले ही आपकी ख़राब है। तो ये सब करने के बाद अब आपको मैं बताता हूँ कि कैसे आपने रिपेयर करना है। देखिए, मैंने काफ़ी सारी वीडियोज ऐसी देखी जिनमें वायरिंग के बारे में क्लियर बात नहीं करी है, बट यहाँ पर मैं ये कोशिश करूँगा कि एक बार में आपको वायरिंग समझ में आ जाए कि कौन सा प्लस और कौन सा माइनस का यहाँ पर वायर होता है। ठीक है, ये चीज़ आपने समझनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर रिपेयरिंग के टाइम में सिर्फ दो तीन वायरों का ही खेल है, क्योंकि इसे हम सिर्फ बारह वोल्ट देके ही लास्ट में चेक करेंगे कि या ठीक हुआ कि नहीं। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो प्लग है, इसको दो प्लग इसमें आते हैं, इसको आप छोड़ दीजिए, बाकी आपने इसको फॉलो करना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको कैसे पता चलेगा कि सीधा है या फिर उल्टा। ठीक है, इस तरीके से मैंने इसको पकड़ा हुआ है और ऊपर इसकी क्लिप है। ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पर इसकी जस्ट वायर लगी हुई है, बहुत सारी हैं, काफ़ी सारे कलर की हैं और इसके नीचे भी काफ़ी सारे कलर की हैं। आपको मैं वायरिंग अच्छी तरीके से बताया कौन से कलर की वायर आपको पकड़नी है। ये देखिए, इसको अच्छी तरीके से मैंने पकड़ लिया है। I hope कि आपको अच्छी तरीके से दिख रहा होगा और समझ में भी आ रहा होगा। ठीक है, इसमें जो वायर होती है, एक वाइट कलर की, एक ब्राउन कलर की, एक ब्लैक कलर की, तीन वायर का खेल होता है। वाइट कलर की पॉजिटिव एंड ब्राउन कलर की पॉजिटिव एंड ब्लैक कलर की। ब्लैक कलर की एक ऐसी वायर होगी जिसमें पीली पट्टी होगी, ठीक है, वो रहेगी हमारी नेगेटिव की। ब्राउन और वाइट कलर एक साथ अटैच होती हैं और ब्लैक कलर में नेगेटिव जाता है, इतना आपने याद रखना है। अब आपको यहाँ से मैं इस तरीके से दिखाता हूँ। पहली वाली लाइन पे बहुत सारी जो वायर आपको दिख रही हैं, इसमें से सिर्फ दो वायर पॉजिटिव की हैं। जैसे कि यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ये देखिए, ये भी वाइट है, बगल वाली भी वाइट है, बट इसमें भी निशान दे रखा है। देखिए, इस वाइट में येलो कलर का निशान दिया हुआ है, इसको आपने छोड़ देना है और दूसरे नंबर की वाइट पकड़नी है जिस जो बिल्कुल सादी है, बिल्कुल क्लियर वाइट है, जिसमें कोई भी निशान या फिर मार्क नहीं है। ठीक है, यहाँ से दूसरे नंबर की ये वाइट को आपने पकड़ना है, ये आपका पॉजिटिव है। बात सबसे लास्ट में आप देखिए यहाँ पर ये है ब्राउन कलर की, ये भी पॉजिटिव से ही आपकी कनेक्ट होती है, यानी कि बारह वोल्ट जो पॉजिटिव आप इसमें दो या फिर इसमें दो, सिर्फ एक में देने से ऑन नहीं होगा। आपने 12 वोल्ट की जो बैटरी है वहाँ से दो वायर उठानी होंगी पॉजिटिव की, एक से ब्रिज बना के आप लगा लीजिए, एक पॉजिटिव को यहाँ पर और दूसरे पॉजिटिव को ब्राउन वायर में कनेक्ट कर लीजिए, और बची आपकी नेगेटिव यानी कि ग्राउंड की, तो उसको जस्ट उल्टा इस तरीके से करता हूँ, देखिए इस तरीके से, ठीक है, ये हाँ इस तरीके से मैंने पकड़ लिया है और यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। पहली है ग्रीन, दूसरी है आपकी ग्रे, तीसरी है ब्लैक कलर की। ब्लैक के ऊपर है आपकी पीली कलर की पट्टी, ये आपकी नेगेटिव की है। यहाँ से तीसरे नंबर की जो आपकी ब्लैक कलर की वायर है वो है नेगेटिव की, यानी कि बैटरी से आपकी प्लस और माइनस की जो वायर आती है, माइनस की वायर यहाँ से स्टार्ट करेंगे तीसरे नंबर पे, आपका जो ब्लैक है जिसमें येलो कलर का निशान लगा हुआ है वो आपका माइनस या फिर ग्राउंड या फिर बैटरी का नेगेटिव इस पर जुड़ जाएगा। समझ गए आप, अच्छी तरीके से समझ गए। और जो प्लस की वायर है आपने इस तरीके से यहाँ से दूसरे नंबर की वाइट पे और लास्ट में ब्राउन पे कनेक्ट करनी है। तो इस तरीके से आप इसमें कनेक्ट करेंगे तो इसका वायरिंग अच्छी तरीके से हो जाएगा, मतलब ये मीटर तक आपका बारह वोल्ट पहुंच जाएगा। चलिए वायरिंग करते हैं। अब एक चीज़ और आपको क्लियर समझा देता हूँ, यहाँ भी ब्राउन वाली बहुत कलर की है, एक ये है और एक, चलिए ब्राउन एक यहाँ पर भी है। देखिए इसको आपने फॉलो नहीं करना। देखिए ये जो ब्राउन है, ये वाली जो ब्राउन है ये आपकी लाइट कलर की है और ये डार्क ब्राउन है। इस ब्राउन में एक हल्की सी पट्टी लगा के रखी हुई है, इसको छोड़ दीजिए, इसलिए आपने इस वाली ब्राउन को फॉलो करना है, ठीक है। सबसे लास्ट में जो डार्क ब्राउन है जिसमें कोई भी अदर पट्टी नहीं लगी हुई है उसको फॉलो करना है। वैसे ही वाइट में सिंपल वाइट को फॉलो करना है, पट्टी वाली वाइट को फॉलो नहीं करना है। समझ गए आप? डार्क वाइट और ये वाली वाइट, यानी कि यहाँ से दूसरा नंबर और सबसे लास्ट वाला नंबर का जो आपकी वायर का आपका पॉइंट है वो आपका पॉजिटिव बारह वोल्ट का है। आपने ध्यान से करना, अगर गलत वायरिंग, इसलिए मैं बार बार समझा रहा हूँ, अगर गलत वायरिंग होगी आपका मीटर हमेशा के लिए ख़राब हो जाएगा। इसमें आईसी या फिर कोई और जो भी कंट्रोलर रहेगा वो हमेशा के लिए ख़राब हो जाएगा। इसलिए वायरिंग को आपने अच्छी तरीके से समझना है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इसको समझने में अगर गलती करते हैं, जल्दबाजी करते हैं तो तीन हज़ार रुपये से ऊपर का मीटर आता है, आपको पता है इसका कीमत, वो ख़राब हमेशा के लिए हो जाएगा, ठीक है। अब बाकी आपको नेगेटिव बता दिया, जिस ब्लैक कलर की वायर पे हल्की पीली पीली यहाँ पर लाइन बनी हुई है वो आपका नेगेटिव का है, यानी कि यहाँ से तीसरे नंबर की वायर। समझ गए। चलिए मैं सभी के सभी कनेक्टर जो जो मैंने बताए थे उसमें आपको वायरिंग करके इस मीटर को चेक करवा देता हूँ। फिलहाल ये मीटर डेड है, लेकिन हम सेटिस्फाई होने के लिए रिपेयरिंग करने से पहले ये सब करेंगे। अब यहाँ पर जहाँ जहाँ मैंने आपको पॉइंट बताए थे वहाँ पर मैं एक छोटी सी यहाँ पर देखिए सीख या फिर रॉड टाइप की डाल देता हूँ ताकि यहाँ पर सपोर्ट बना रहे, ठीक है। यहाँ से दूसरे नंबर का वाइट है, यहाँ पर उसको मैंने अटैच कर लिया है, और यहाँ पर सबसे लास्ट में आपका ब्राउन है, इसको भी अटैच कर लिया है। और यहाँ पर ये ग्राउंड का है यानी कि नेगेटिव का है। यहाँ से तीसरे नंबर का हमारा क्या है, ब्लैक कलर का वायर, चलिए इसको भी हमने अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर इन दोनों पे मैं पॉजिटिव यानी कि 12 वोल्ट पॉजिटिव दे देता हूँ। यहाँ पर एक ब्राउन कलर का ये वायर है, ये वाला, यहाँ पर पॉजिटिव 12 वोल्ट आ रहा है, और इसी में एक वायर और अटैच करूँगा, कौन सा, वाइट कलर का, क्योंकि दो जगह हमने पॉजिटिव देना है। चलिए मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे पॉजिटिव वाला। फाइनली मैंने यहाँ पर वायरिंग कर ली है। यहाँ पर देखिए जो पॉजिटिव है, एक तो यहाँ पर वाइट पे आ रहा है और सबसे लास्ट में ब्राउन पे जा रहा है और ये हमारा देखिए ग्राउंड यानी कि न्यूट्रल, जो कि यहाँ पर पॉइंट जो जो मैंने बताई थी वहाँ पर मैंने कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आपको चेक करवा देता हूँ, इसमें एक्यूरेट बारह वोल्ट मुझे मिल रहा है क्योंकि मैं चार्जर की मदद से इसको दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसको ट्वेंटी पे सेट कर लेता हूँ और इसको ऑन करके आपको मैं दिखा देता हूँ। चलिए ये देखिए यहाँ पर मुझे बारह वोल्ट सप्लाई मिल रही है। देखिए अब देखिए मीटर आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर ऑन नहीं हो रहा है, देखिए ऑन नहीं हो रहा है। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहले यहाँ पर सभी वायर को मैं डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ ताकि यहाँ पर इजीली हम काम कर सकें। तो चलिए सभी वायर को मैंने डिस्कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आ, सबसे पहले यहाँ पर सारे के सारे स्क्रू खोलने हैं। तो यहाँ पर स्क्रू दिए गए हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। ये सभी के सभी स्क्रू मैं यहाँ पर खोल लेता हूँ। एक मिनट, इसको खोलने से पहले एक बार मैं इस सेक्शन में चेक करूँगा। ये जगह वैसे चिपका के रखी हुई, इधर तो कोई ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं होना चाहिए। यहाँ फेविक्विक भी डाला हुआ है। तो चलिए इसको खोल के एक बार इसी सेक्शन को चेक करेंगे कि यहाँ से यहाँ तक कंटिन्यूटी आ रही है या फिर नहीं, ठीक है। यहाँ पर ये चिपका के रखा हुआ है, चलिए इसको खोलते हैं हम। ये रबर का ग्रिप इसमें लगा के रखा हुआ है, सील या फिर ग्रिप आप कुछ भी कह सकते हैं, ताकि वाटर अंदर ना जा सके। तो चलिए, तो यहाँ पर तो बिल्कुल सब ठीक ठाक ही है। इसके प्लग को हम एक बार खोल के चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस पिन को दबा के इसको खींचना पड़ेगा। एक मिनट, काफ़ी टाइट है, हो सकता है ये पहली बार खुल रहा हो, ठीक है। इसको दबा के, हाँ खुल गया ये। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ग्रीन कलर का इसमें लगा हुआ है, हो सकता है इसमें पानी वगैरह गया है, लेकिन इसमें तो पैक किया हुआ था, देख सकते हैं आप अच्छी तरीके से इसमें पैक किया हुआ है, बट इसमें पानी कहाँ से गया होगा। वैसे यहाँ पर टूटा है, हो सकता है इस जगह से कॉर्नर से होते हुए गया हो, बट इतना हमने डीपली नहीं जाना, हमने सिर्फ रिपेयर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी पॉइंट्स को एक बार मैं देख लेता हूँ कि इसमें कोई कार्बन वार्बन तो नहीं लगा, यहाँ तो सब ठीक ही है। एंड यहाँ पर जो ये ब्लैक, ये वाला ब्लैक, सॉरी ये ब्लैक है हमारा नेगेटिव का, इस तरीके से लगना है। जो नेगेटिव का है हमारा इधर पे ठीक है, एंड हमारा ब्राउन वाला यहाँ से दूसरे नंबर का आ रहा है, ये भी ठीक ही है। एंड यहाँ पर हमारा वाइट का है, ये एक मिनट एक मिनट, देखिए वाइट का यहाँ पर टूटा हुआ है। एक मिनट आपको दिखा दूँ, मैंने भी ज़्यादा गौर नहीं किया इस पर, जब अच्छी तरीके से देखा तो देखिए लग नहीं रहा बिल्कुल टूटा हुआ है करके, लेकिन आप गौर से देखिए टूट के अंदर जंग लगा हुआ है, देख सकते हैं आप, ये देखिए ये देखिए, यानी कि इसमें यही टूटने की वजह से हो सकता है हुआ हो, बट यहाँ पर से कंफर्म करने के लिए एक बार मीटर को खोलना ज़रूरी है। आ, एक बार मैं रीडिंग भी चेक कर लेता हूँ, कोई शॉर्ट सर्किट तो नहीं आ रहा, क्योंकि ऐसा होता है दोस्तों, हो सकता है शॉर्ट सर्किट हुआ हो या फिर ये जला हो, आईसी वगैरह शॉर्ट होगी, इसलिए पूरा चेक करना है। अभी आ, इसको डायरेक्ट हमने लगा के कनेक्शन नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले हमने नेगेटिव को फॉलो करना है, यानी कि यहाँ पर नेगेटिव आ रहा है उसको फॉलो कर लेते हैं। यहाँ के दो पॉइंट नेगेटिव के हैं एंड यहाँ पर जो ब्राउन है हमारा दूसरे नंबर का है। नेगेटिव और ब्राउन को चेक कर लेते हैं, कोई भी शॉर्टिंग वॉर्टिंग ऐसा, एक मिनट एक मिनट, नेगेटिव और ब्राउन को चेक कर लेते हैं, कोई भी शॉर्टिंग इश्यू नहीं आ रहा, ठीक है वैसे। एंड यहाँ पर जो पिन टूटी हुई है नेगेटिव के साथ हमारा ये वाइट का पॉइंट, इसमें भी कोई शॉर्टिंग वॉर्टिंग नहीं बता रहा। और इसके साथ ब्राउन में चेक कर लेते हैं, वन टू, ये देखिए परफेक्ट है, कोई शॉर्टिंग वॉर्टिंग नहीं है। तो इसका मतलब ये टूटने की वजह से ऐसा हो सकता है हुआ हो, बट यहाँ पर मीटर को खोल के चेक करना होगा। जब इसको हमने जोड़ना भी है तो मीटर को खोलना तो पड़ेगा ही। तो यहाँ पर अच्छे वाले स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करूँगा क्योंकि काफ़ी यहाँ पर टाइट ये हो रखे हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर पूरा मैंने कंप्लीट इसको खोल लिया है, अभी और भी इसको खोलना है हमने। यहाँ पर जितने भी स्क्रू ये दिख रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ये सारे के सारे खोल के और ये सुई भी खींच के वैसे खुल जानी चाहिए। हाँ खुल चुकी है, इसको हम अलग कर लेते हैं। बाकी ये वाला प्लेट हमने खोलना है, इस सर्किट को हमने बाहर निकालना है। और एक चीज़ आपको मैं बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर ये वाटर जाने की वजह से हो सकता है वाटर डैमेज भी हुआ, क्योंकि देखिए काफ़ी सारा इसमें यहाँ पर कार्बन वगैरह लगा हुआ है। इसे हम एक बार चेक करेंगे अच्छी तरीके से। अब पता नहीं ये रिपेयर होता है कि नहीं, बट यहाँ पर मैं आपको आइडिया दे दूंगा। अगर रिपेयर नहीं होगा तो आइडिया दे दूंगा, और रिपेयर होगा तो वीडियो को मैं पब्लिश कर दूंगा, ठीक है। जो भी रहेगा आपको अभी तो मैं क्या बताऊँ, बाकी आगे पता चलेगा, ठीक है। चलिए सारे के सारे स्क्रू मैं खोल लेता हूँ। इसमें जंग लगा हुआ है काफ़ी सारा, तो उम्मीद तो नहीं है कि ये बन जाएगा, बट यहाँ पर कोशिश करते हैं, कोशिश करने से ही कुछ ना कुछ हो सकता है रिजल्ट मिल जाए। चलिए ये तो खुल चुका है एंड दो और स्क्रू बचे हुए हैं, एक ये काफ़ी जंग लगा हुआ है, पता नहीं खुलता नहीं खुलता यार। यहाँ खुल तो चुका है एंड यहाँ पर एक स्क्रू और बचा हुआ है। एक मिनट यार, इसके तो हेड कट गया, एक मिनट कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये वाला स्क्रू काफ़ी जंग खा चुका है, मैं इसे खोल कर आपको दिखाता हूँ। चलिए काफ़ी मशक्क़त करने के बाद इस स्क्रू को हमने खोल लिया है, काफ़ी जंग लग चुका, बाद में इसे हम चेंज कर लेंगे। एंड यहाँ पर चलिए ये खुल चुका है।
अब यहाँ पर इसके वायरिंग को हम समझते हैं। जो इसका प्लग लगता है इस जगह पे लगता है एंड जो हमारा पॉइंट टूटा हुआ है इससे यहाँ पर का टूटा हुआ है। देखिए ये वाला पॉइंट हमारा टूटा हुआ है, जो इसका पॉइंट टूटा हुआ है यहाँ से सबसे लास्ट का टूटा हुआ है, यानी कि यहीं से वो दिख जा रहा है ये वाला। एंड यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, इस पूरे सर्किट को ओपन करने के लिए आपने यहाँ पर इसको डिसोल्डरिंग करना पड़ेगा। देख सकते हैं यहाँ पर जो पॉइंट लगे इनको डिसोल्डरिंग करना पड़ेगा, बट कोशिश करते हैं कि बिना डिसोल्डरिंग के ही यहाँ पर हमारा काम बन जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले करना क्या होगा, इसके इस पॉइंट को हमने छुड़ाना होगा, जो यहाँ पर जंग खा के हटा हुआ है इसको हमने छुड़ाना होगा। चलिए कोशिश करते हैं। तो इस वाले पॉइंट को हमने डिसोल्डरिंग करना है सबसे लास्ट में, ठीक है। यहाँ पर आयरन को लगा के एक बार देख लेता हूँ, इसको दिक्कत हो सकती है। चलिए मैं एक काम और कर सकता हूँ उसके लिए, यहाँ पर मैं चिमटी डाल के उसको इस तरीके से खींच लूँगा जब ये डिसोल्डरिंग होगा, ठीक है। इसको मैं बाहर इस तरीके से निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर अभी भी कोई कंफर्म नहीं है भाई काम करने के बाद आपका मीटर चालू हो कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर मुझे ये डैमेज टाइप का लग रखा है। यहाँ पर देखिए, आपको मैंने पहले दिखा था, ये देखिए डैमेज टाइप का हो रहा है। चलिए पहले इसको हम पिन को चेंज करके एक बार ट्राई करके देखेंगे। चलिए यहाँ पर किसी भी तरीके से इस पिन को मैंने निकाल के यहाँ पर हटाना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी मशक्क़त करके थोड़ा सा घाव लग गया, इसे मैं बाद में रेती से साफ़ कर दूंगा। यहाँ पर काफ़ी मशक्क़त करके उस पॉइंट को मैंने हटा दिया है और यहाँ से देखिए एक होल टाइप का बना दिया है पार तक, ताकि यहाँ से एक पिन डाल के वहाँ पर मैं सोल्डरिंग कर दूँ, ठीक है। ये वैसे जुगाड़ तरीका है, लेकिन यहाँ पर जुगाड़ नहीं बल्कि परफेक्ट तरीके से करेंगे ताकि ये प्रॉब्लम बार बार ना आए, ठीक है। एक स्टील का या फिर एक पक्के वाले मेटल का मैं यहाँ पर पिन लगा के इसमें इस तरीके से इसमें जॉइंट कर दूंगा। एक प्रॉब्लम और है, जो यहाँ पर एक प्लग लगता है, इसके यहाँ पर एक पिन टूट के यहाँ पर फंसी हुई है। मैंने अभी इसको गौर से देखा तो एक पिन टूट के जो इसकी पिन है वो टूट के इसके अंदर फंसी हुई है। तो इसे निकालने का भी मैं ट्रिक देख लेता हूँ, कोई यहाँ पर निकलता है। वैसे जंग इसमें लगा हुआ है, पता नहीं कैसे निकलेगा अभी। कोशिश करते हैं इसको निकालने की और इसको थोड़ा सा मैं क्लियर वगैरह बाद में कर लूँगा। चलिए मैं पहले इसको निकाल के इसको क्लीन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये जो है इस पर एक लॉक, मतलब एक प्रेस करने वाला लॉक रहता है, आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर इस तरीके से आप प्रेस करेंगे और इसको खींच देंगे तो आसानी से निकल जाएगा। यहाँ पर ये देखिए ये वाला लॉक, ठीक है। ये हमारा बाहर तो निकल चुका है, पूरी तरीके से डैमेज भी हो चुका है। मैं यही आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप चाहें तो इसकी जगह पे दूसरा वाला यहाँ पर इस तरीके का लॉक लगा सकते हैं, या फिर आप दूसरा वाला यहाँ पर एक कनेक्टर चेंज कर सकते हैं। अगर आप बिना किसी खर्चे के ही इसको रिपेयर करना चाहते हैं तो मैं इसको बता देता हूँ। सबसे पहले इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ, ठीक है। इसको क्लीन करके फिर मैं इस पर क्या मेथड यहाँ पर लगाऊंगा वो आपको पूरा बताऊंगा। यहाँ पर देखिए मैंने इसको बाहर निकाली, ये देखिए ये टूट के ये अंदर फंसा हुआ था। अब यहाँ पर हमने करना क्या है, सबसे पहले तो यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से क्लीनर से क्लीन कर लेना है। चलिए मैं वही कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली मैंने इसे क्लीन कर लिया। आप चाहें तो इसमें ग्रीस वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये लगेगा हमारा, एक मिनट, इस तरीके से, इस तरीके से फिट हो जाएगा। जैसे हमने इसको निकाला था बिल्कुल वैसे इसके अंदर हमने फिट कर लेना होगा। चलिए इसको मैं थोड़ा सा प्लास वगैरह की मदद से इसको प्रेस कर लेता हूँ और ये अपने खांचे फिट हो चुका है, देख सकते हैं। अब बात आती है इसमें पिन हमने कैसे बनानी है। तो यहाँ पर वैसे अगर स्टील की कोई आपके पास छोटी सी रॉड हो तो वो आप डाल सकते हैं। वैसे मेरे पास वो नहीं है अभी, बट मोटा वाला डायोड है, यानी कि मोटा वाला डायोड है, उसकी जो पिन होती है थोड़ा सा मोटी होती है, ठीक है, वो अच्छी तरीके से ग्रिप बना देगा। तो यहाँ पर जो हमने होल बनाया था लास्ट वहाँ तक, उसको डिसोल्डर कर लिया था, यहाँ से वहाँ तक हमने इसको डाल देना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, फोकस करवा देता हूँ। ये देखिए इधर पे आ चुका है, ये देखिए आपको हिलते हुए दिख रहा होगा यहाँ पर, ये देखिए इसके अंदर पे, बस इतना हमने इसको डिसोल्डर सॉरी सोल्डरिंग कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर फालतू लेग को मैं कट कर लूँगा। चलिए मैं पहले ही इसको कट कर लेता हूँ, इसको नाप कर, ठीक है। तो यहाँ पर कटर है मेरे पास, मैं उसी से इसको कट के करके अलग कर लेता हूँ। तो ये देखिए फालतू लेग को मैंने कट करके अलग कर लिया है। देखिए ये इसको हम बाद में सीधा विधा जो भी करना होगा कर लेंगे। पहले इसको मैं यहाँ पर इधर पे सोल्डरिंग मार देता हूँ। दोस्तों सोल्डरिंग करने से पहले आपको एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर एक लॉक होता है, हल्का सा उसको उठा लीजिए ताकि सोल्डर आयरन के लिए वहाँ पर जगह बन सके, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैंने इसको लगा लिया है, थोड़ा सा पेस्ट वगैरह यहाँ पर लगा के ही आप सोल्डरिंग कीजिएगा ताकि ये भर जाए और इधर उधर ना हिले। तो चलिए मैं इसको सोल्डरिंग मार देता हूँ, फिर आपको मैं चेक करवा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये पॉइंट हमारा सोल्डरिंग चलिए हो चुका है परफेक्ट तरीके से। इसको मैं थोड़ा सा मैं क्लीन कर लूँगा ताकि पता चल सके भाई यहाँ पर क्लीन हो चुका है, इधर उधर नहीं टच होना चाहिए। चलिए देखिए यहाँ पर सोल्डरिंग हमारा हो चुका है और ये पिन यहाँ पर थोड़ी सी टेढ़ी हो रही है, इसे मैं सीधा कर लेता हूँ और बाद में यहाँ पर प्लग में फिट कर लूँगा। चलिए ये हमारा हो चुका है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। चलिए इसमें प्लग लगा के देख लेता हूँ वो पिन हमारी फिट आ रही कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर चलिए इस लॉक को मैंने लगा लिया है एंड यहाँ पर वैसे कोई दिक्कत तो नहीं कर रहा है। चलिए एक बार निकाल के मैं चेक करता हूँ, टेढ़ी वेढ़ी तो नहीं हुई, टेढ़ी हुई रहेगी तो फिर दिक्कत कर सकती है। बिल्कुल परफेक्ट है, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं आ रही, ठीक है। इसको थोड़ा सा और टेढ़ा करके यहाँ पर फंसा लेता हूँ। चलिए दोस्तों कनेक्ट तो हो चुका है, एक बार मैं इसकी रीडिंग चेक कर लेता हूँ कि वाइट वाली वायर वहाँ तक कनेक्टिविटी दे रही कि नहीं, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पर जो वाइट कलर की वायर है उस पर मैं मल्टीमीटर की एक प्रोब को, किसी भी प्रोब को लगा लेता हूँ। चलिए ब्लैक रेड कोई भी हमने, क्योंकि कंटिन्यूटी चेक करनी है। और यहाँ पर जो हमने सोल्डरिंग मारा था उस पर चेक कर लेना है।
बिल्कुल परफेक्ट रीडिंग आ रही है, इसका मतलब यहाँ तक की वायरिंग अब परफेक्ट है, ठीक है। चलिए अब इसकी वायरिंग करके एक बार इसको टेस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो जो पॉइंट आपको मैंने बताए थे उन उनमें इनको हमने वायर को लगा लेना है जो कि बारह वोल्ट के हैं। सबसे पहले हम पॉजिटिव ये वाली हम पकड़ लेते हैं, चलिए वाइट वाली पकड़ लेते हैं। तो यहाँ पर जो भी वाइट वाली आपको मिलती है सादी वाली, ठीक है, कोडिंग वाली नहीं सादी वाली, दूसरे नंबर की, उसमें हम इसको लगा लेते हैं। एंड यहाँ पर ब्राउन की बारी आती है, सबसे लास्ट में है ब्राउन। और अब आती है हमारी ग्राउंड या फिर नेगेटिव, ये है हमारी यहाँ से तीसरे नंबर की, यहाँ से तीसरे नंबर की। तो चलिए अब चार्जर को ऑन कर लेते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं कि मीटर चलता है कि नहीं, ठीक है। चलिए एक मिनट, तो यहाँ पर मैंने चार्जर को ऑन कर लिया। हाँ देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मीटर हमारा चल चुका है। अगर शॉर्टिंग वोटिंग आता तो फिर इसमें हम नेक्स्ट चीज़ हम जो है चेक कर लेते। तो यहाँ पर चल रहा है, टोटल मिला के यहाँ पर चल रहा है। एक बार फिर से मैं इसको ऑन करके ऑफ ऑफ करके ऑन कर लेता हूँ। चलिए ऑफ कर लिया है, अब ऑन कर लेते हैं, वेट करते हैं। चलिए ये देखिए ये हमारा चल रहा है, साइड स्टैंड ये सब चल रहा है। तो अब हमें करना क्या है, यहाँ पर ये पैकिंग कर लेना है। उससे पहले यहाँ पर जो भी कार्बन लगा हुआ है ना ये सब हमने क्लीन कर लेना है ताकि बाद में यहाँ पर प्रॉब्लम ना आए। चलिए इसको मैं ऑफ़ कर लेता हूँ, मैं और इसको क्लीन वगैरह करके पैक कर लूँगा। आप इसे क्लीन करने के क्लीनर की मदद ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक क्लीनर है एंड यहाँ पर इसको क्लीन कर लेना है। वैसे जब तक ये मीटर का ऊपर का ढक्कन टूटा रहेगा, जो ऊपर आपको मैंने दिखाया था ना, तब तक आपको दिक्कत होती रहेगी, इसलिए यहाँ पर इसको पानी से बचाना होगा। अभी हमने यहाँ पर लगाना है सबसे पहले इसे, ठीक है। चलिए यहाँ पर सारे स्क्रू कस लूँ, उसके बाद में नेक्स्ट जितने भी यहाँ पर रहेगा वो सब मैं लगा लूँगा। दोस्तों फाइनली मैंने इसके सारे स्क्रू लगा लिए हैं, अब बिल्कुल परफेक्ट है, कहीं से अब बिल्कुल ठीक है, सारे बटन वगैरह वर्क कर रहे हैं। एंड यहाँ पर आपको एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पर जितना भी आपको कार्बन दिख रहा है एक बार क्लीनर से आप इसको क्लीन कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं इसकी टेस्टिंग करता हूँ और उसका वीडियो को मैं एंड कर दूँगा, ठीक है। ये लग चुका है और यहाँ पर चलिए एक बार मैं ऑन कर लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ। चलिए स्विच ऑन कर चुका हूँ एंड हाँ देखिए वेट करते हैं, हाँ ये चल चुका है। तो यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर इसका जो रीसेट, ये देखिए ट्रिप वाला बटन वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसको रीसेट भी कर लेते हैं। चलिए ये देखिए ये देखिएगा यहाँ पर बैटरी लो का यहाँ पर निशान दिखा रहा है। बाकी यहाँ पर अदर्स यहाँ पर कनेक्टर जुड़ेंगे तो यहाँ पर अदर यहाँ पर ये लाइट वगैरह इस हिसाब से चला जाएगा। बाकी आपको मैंने बता दिया किस तरीके से यहाँ पर इसको रिपेयर करना है। बाकी अदर डिस्प्ले कोई ऐसा रिपेयर के लिए आएगा जिसमें और फॉल्ट रहेगा तो उसका भी मैं वीडियो बना कर दे दूंगा, और आप कमेंट भी कर सकते हैं इससे रिलेटेड अगर कोई आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो, ठीक है। चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।